कई वर्षों से प्रमोशन का इंतजार कर रहे झारखंड के टीचर्स की टेंशन बढ़ गई है। अब उनके लिए प्रमोशन पाना आसान नहीं होगा। उनके प्रमोशन का मामला एक बार फिर उछलता दिख रहा है। ऐसा हुआ है स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देशों से। विभागीय सचिव के रवि कुमार ने प्राइमरी शिक्षकों के प्रमोशन को लेकर 22 बिंदुओं में दिशा निर्देश जारी किया है। उन्होंने दिशा निर्देश के अनुसार ही प्रमोशन देने को कहा है। इन बिंदुओं में कई ऐसे निर्देश हैं जिनसे प्रमोशन का इंतजार कर रहे प्राइमरी शिक्षक हताश हैं। इसमें प्राथमिक शिक्षकों को भूतलक्षी प्रभाव से प्रोन्नति नहीं देने का आदेश दिया गया है, यानी ड्यू डेट से प्रमोशन नहीं मिलेगा। यही बिंदु सारे विवाद की जड़ है। भूतलक्षी प्रभाव से प्रोन्नति नहीं देने को लेकर कई शिक्षकों ने सराहना की है। ये ऐसे हैं जिन्होंने झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दायर कर भूतलक्षी प्रभाव से प्रमोशन देने का विरोध किया है। ये सभी शिक्षक 2015-17 में नियुक्त हुए हैं। इन्होंने झारखंड प्रगतिशील शिक्षक संघ के नाम से हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। वहीं इनसे पहले नियुक्त शिक्षकों ने सरकार के निर्देश का विरोध करना शुरू कर दिया है। अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ ने इसे न्यायाधीश की अवमानना बताया है। झारखंड प्रगतिशील शिक्षक संघ का कहना है कि विभाग ने पहली बार वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे की प्रोन्नति नियमावली के आधार पर यह दिशा निर्देश जारी किया गया है। बिना देरी किए इसके आलोक में प्रधानाध्यापक के पदों में योग्य शिक्षकों को शीघ्र प्रोन्नति दे दी जानी चाहिए। वहीं अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ ने प्राथमिक शिक्षकों को भूतलक्षी प्रभाव से प्रोन्नति नहीं देकर योगदान की तिथि से ग्रेड फोर और ग्रेड सेवन के पदों पर प्रोन्नति का विरोध किया है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष अनूप केसरी, महासचिव राम मूर्ति ठाकुर, प्रवक्ता नसीम अहमद ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर शिक्षकों को पद रिक्ति की तिथि से वैचारिक भूतलक्षी प्रोन्नति देने का विभागीय आदेश वर्ष 2021 में निर्गत किया गया। फिर इसको चुनौती देने वाली एक याचिका को हाईकोर्ट ने इसी साल 26 जुलाई को खारिज कर दिया। बाद में प्राथमिक शिक्षा निदेशक नेहा अरोड़ा ने उच्च न्यायालय के आदेश को लागू करने का पत्र भी जारी किया, लेकिन शिक्षा सचिव के वर्तमान दिशा निर्देश में कोर्ट के आदेश को नजरअंदाज किया गया है। संघ इसके विरोध में उग्र आंदोलन करेगा। बता दें कि भूतलक्षी प्रभाव से प्रोन्नति का मतलब यह होता है कि शिक्षकों को उस तिथि से प्रोन्नति दी जाएगी जिस दिन से वे इसके लिए योग्य थे। शिक्षा सचिव द्वारा जारी आदेश में यह भी कहा गया है कि वर्ष 2015-16 में कक्षा पहली से पांचवी के लिए नियुक्त इंटर प्रशिक्षित शिक्षकों को ग्रेड फोर में प्रोन्नति देने के लिए टेट परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। इससे भी शिक्षकों में नाराजगी है।